जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं अग्निपथ आर्मी भर्ती की फिजिकल टेस्ट और इसके एग्जाम सिलेबस की कंप्लीट जानकारी के बारे में। अगर आप भी इंडियन आर्मी में अग्निपथ स्कीम के अंतर्गत जाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि आज की इस वीडियो में जानेंगे कि इसमें अलग अलग स्टेट के लिए हाइट कितना मांगा गया है, इसके अलावा इसमें रनिंग जो है कितने किलोमीटर आपका होगा और उसमें टाइम आपका कितना दिया जाएगा, साथ ही साथ जो है चेस्ट इसमें कितना मापा जाएगा, वेट इसमें कितना होना चाहिए, बीम जो है कितना इसमें जो है आपको मिनिमम करना होगा और जीग जाग जो बैलेंस पर है इसके लिए आपको कितने नंबर मिलेंगे या क्वालिफाइंग नेचर है। इसके अलावा एग्जाम सिलेबस के बारे में, एग्जाम सेंटर के बारे में, इसका सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होगा, तैयारी आपको कैसे करना है और इसकी मेडिकल टेस्ट यानी कि फिजिकल टेस्ट, मेडिकल टेस्ट और रिटन एग्जाम की कंप्लीट जानकारी आज की इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। तो वीडियो में आप सभी बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे बात करें इस भर्ती की selection process and physical test details के बारे में, तो आप सभी को बता दें इसमें सबसे पहले जो है आपका रनिंग कंडक्ट कराया जाता है और ये रनिंग जो है 1.6 किलोमीटर का आपका होगा, जिसमें आपको 5 मिनट 30 सेकेंड में अगर आप ये रनिंग कंप्लीट करते हैं तो आपको जो है 60 नंबर मिलेगा और अगर आप सभी 5 मिनट 31 सेकेंड से लेकर 5 मिनट 45 सेकेंड के बीच करते हैं तो आपको जो है 48 नंबर मिलेगा। और आप सभी को बता दें कि यहाँ पे जो है आप सभी प्रयास कीजिएगा 5 मिनट 30 सेकेंड के पहले जो है रनिंग कंप्लीट करने के लिए, क्योंकि इससे जो है आपको ज़्यादा यहाँ पे नंबर मिलने वाला है और मैक्सिमम जो टाइम है आपको इसमें 5 मिनट 45 सेकेंड ही दिया जाएगा। अब यहाँ पे बात करते हैं कि इसमें जो है बीम आपका कितना होगा। तो देखिए बीम जो है मैक्सिमम आपको 10 करना होगा और 10 करते हैं तो 40 नंबर, 9 करते हैं तो 33, 8 करते हैं तो 27, 7 करते हैं तो 21 और मिनिमम जो है 6 है, यानी कि 6 से अगर आप कम करते हैं तो आप जो है डिसक्वालीफाई हो जाएंगे। तो यहाँ पे आपको प्रयास करना है 10 जो है बीम करने के लिए, क्योंकि इससे जो है आपको 40 नंबर मिलेंगे। इसके बाद यहाँ पे 9 फीट आपका डीच होगा जो कि क्वालिफाई नेचर है, इसे केवल आपको पास करना है, इसमें किसी तरह के नंबर नहीं मिलेंगे। और इसके अलावा जीग जाग बैलेंस पर जो है आपको चलाया जाएगा जो कि क्वालिफाई नेचर है, यानी कि इसे भी जो है केवल आपको पास करना है, नीड टू क्वालिफाई। लेकिन इसमें रनिंग और बीम जो है सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, तो इसमें जो है आपको ज़्यादा से ज़्यादा नंबर जो है गेन करना है। इसके बाद यहाँ पे हाइट की डिटेल्स की बात करें तो इसके बारे में मैंने आपको पहले भी बताए थे, लेकिन यहाँ पे एक बार और देख लीजिए अगर आपको नहीं पता है कि आपके एआरओ या आपके स्टेट का हाइट कितना है। तो यहाँ पे हाइट, चेस्ट और वेट की बात करते हैं तो देखिए चेस्ट जो है जितने भी स्टेट है सभी के लिए 77 सेंटीमीटर आपको चाहिए। इसके बाद यहाँ पे देखिए अगर आप सभी इन सभी स्टेट से आते हैं, एक बार आप सभी यहाँ पे वीडियो को रोक कर देख सकते हैं इन सभी स्टेट जैसे कि सिक्किम, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, त्रिपुरा, मिजोरम, मेघालय, असम एंड इसके अलावा hill region of West Bengal जैसे कि गंगटोक, दार्जिलिंग एंड कालिम्पोंग, यानी कि वेस्ट बंगाल के अगर आप सभी इन सभी डिस्ट्रिक्ट या इन सभी स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आपके लिए जो हाइट है जीडी एंड ट्रेड्समैन के लिए 160, इसके अलावा टेक्निकल के लिए एक और clerk and store keeper technical के लिए 160 रहेगा और चेस्ट आपका सतहत्तर और वेट जो है 48 केजी होना चाहिए। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली, राजस्थान, वेस्टर्न उत्तर प्रदेश जैसे कि मेरठ एंड आगरा डिवीजन से अगर आप बिलोंग करते हैं या इन सभी स्टेट से तो आपका हाइट जीडी ट्रेड्समैन के लिए 170, इसके अलावा टेक्निकल के लिए 170, क्लर्क के लिए एक सौ बासठ और वेट 50 केजी। इसके बाद अगर आप उत्तर प्रदेश, ईस्टर्न उत्तर प्रदेश, बिहार, वेस्ट बंगाल, झारखंड एंड उड़ीसा से बिलोंग करते हैं तो जीडी ट्रेड्समैन के लिए एक सौ उनहत्तर, इसके अलावा टेक्निकल के लिए एक सौ उनहत्तर और कलर के लिए एक सौ बासठ सेंटीमीटर, चेस्ट सतहत्तर, वेट पचास के जी। इसके बाद यहाँ पे मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, गुजरात, महाराष्ट्र, दादरा नगर हवेली, दमन दीव से बिलोंग करते हैं तो जीडी एंड ट्रेड्समैन के लिए एक सौ अड़सठ, इसके अलावा आपका टेक्निकल के लिए एक सौ सड़सठ और कलर के लिए एक सौ बासठ सेंटीमीटर रहेगा। इसके अलावा इन सभी स्टेट से अगर आप बिलोंग करते हैं या केंद्र शासित प्रदेश से तो एक सौ छियासठ आपका जीडी ट्रेड्समैन के लिए, कलर के लिए यहाँ पे टेक्निकल के लिए एक सौ पैंसठ और कलर के लिए एक सौ बासठ। इसके बाद अगर आप सभी इन सभी एरिया से बिलोंग करते हैं तो जीडी ट्रेड्समैन के लिए इतना चाहिए, टेक्निकल के लिए इतना और कलर के लिए एक सौ बासठ, चेस्ट सतहत्तर और वेट अड़तालीस के जी। तो यहाँ पे एक बार देख लीजिए आप सभी, यहाँ पे ऊपर की तरफ आपको देखने को मिल जाएगा अग्निवीर जीडी एंड ट्रेड्समैन के लिए इस सेक्शन में हाइट दिया गया है, टेक्निकल के लिए इसमें और कलर के लिए और स्टोर कीपर टेक्निकल के लिए इसमें। तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप सभी डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके इस वेबसाइट पर विजिट करके आप अपने स्टेट का यहाँ से चेक भी कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी को बता दें, अगर आप अग्निवीर वायु की तैयारी कर रहे हैं यानी कि इंडियन एयरफोर्स की अगर आप सभी तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए बेस्ट बुक होने वाला है चक्षु पब्लिकेशन का। आप सभी को बता दें यह एक प्रैक्टिस सेट है जिसमें 25 सॉल्व प्रैक्टिस सेट आपको देखने को मिलेगा और 2450 प्लस जो है बहुविकल्पीय प्रश्न। और आप सभी को बता दें इस बुक को जो है इंडियन एयरफोर्स के एग्जाम में जिस तरह से प्रश्न पूछे जाते हैं उसी तरह से जो है सभी प्रश्न और उसका सॉल्यूशन एंड आंसर जो है आपको देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा चक्षु पब्लिकेशन के तरफ से SCIENCE SUBJECT के लिए अलग से प्रैक्टिस सेट आता है, इसके अलावा OTHER THAN SCIENCE SUBJECT के लिए अलग से आता है और इसके अलावा science subject and other than science subject के लिए जो है अलग से प्रैक्टिस सेट आता है। तो इनमें से अगर आप सभी किसी भी सब्जेक्ट के अंतर्गत तैयारी कर रहे हैं तो आप इस प्रैक्टिस सेट को परचेज कर सकते हैं। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं या आप सभी अपने नज़दीक के मार्केट से भी जाकर इस बुक को परचेज कर सकते हैं।
इसके बाद जब आपका फिजिकल क्वालिफाई हो जाएगा, यानी कि सिलेक्शन प्रोसेस में जो है जब आप पीटी पीएसटी कंप्लीट कर देंगे, यानी कि फिजिकल जो है आपका क्वालिफाई जब हो जाएगा, उसके बाद सेकेंड स्टेप में जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में सबसे पहले आपका एडमिट कार्ड जो है, एडमिट कार्ड तो पहले ही चेक किया जाता है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपका फ़ोटो जो है देखा जाएगा। इसके अलावा एजुकेशनल जो सर्टिफिकेट है, तो यहाँ पे एजुकेशनल सर्टिफिकेट में जो है आपको टेंथ एंड ट्वेल्थ का जो है सर्टिफिकेट एंड मार्कशीट दोनों जो है लेकर जाना है। और ये सर्टिफिकेट जो है आपको ओरिजिनल लेकर जाना है, ऐसा नहीं है कि टू कॉपी आप लेकर चल जाइएगा। ओरिजिनल जो है आपको सर्टिफिकेट और मार्कशीट लेकर जाना होगा, क्योंकि वहाँ पे ओरिजिनल जो है चेक किया जाता है। इसके अलावा इसके टू कॉपी भी आपको साथ में लेकर जाना है। इसके बाद डोमिसाइल सर्टिफिकेट, और डोमिसाइल सर्टिफिकेट आप सभी विलेज जो आपके तहसीलदार है वहाँ से जो है बनवा सकते हैं, या ब्लॉक लेवल पर जो बनता है वहाँ से आप डोमिसाइल बनवा सकते हैं। या इसके अलावा कास्ट सर्टिफिकेट भी आपको लेकर जाना होगा। तो डोमिसाइल सर्टिफिकेट का मतलब होता है निवास प्रमाण पत्र, कास्ट माने जाति प्रमाण पत्र। इसके अलावा रिलीजन सर्टिफिकेट अगर आपके पास है तो आप ले जा सकते हैं, नहीं है तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि अन्य डॉक्यूमेंट पर भी आपके जो रिलीजन है उसके बारे में बताया जाता है। इसके अलावा स्कूल कैरेक्टर सर्टिफिकेट जो कि स्कूल लेवल का होना चाहिए। इसके अलावा एक कैरेक्टर सर्टिफिकेट आपको अलग से लेकर जाना होगा, जो कि विलेज सरपंच या इसके अलावा म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के थ्रू बनवा सकते हैं। इसके अलावा अनमैरिड सर्टिफिकेट आपको लेकर जाना होगा। दोस्तों अगर आपके पास ये नहीं है तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होता है, क्योंकि अनमैरिड सर्टिफिकेट जो है ये मैंडेटरी नहीं है। इसके अलावा रिलेशनशिप सर्टिफिकेट अगर आपके पास है तो ले जाइएगा, क्योंकि इससे कुछ नंबर आपको मिल जाएंगे। और ये सभी के पास नहीं होता है, क्योंकि आप सभी को पता है कि जिनके फादर या ब्रदर पहले से इंडियन आर्मी में है वैसे ही कैंडिडेट के पास रिलेशन सर्टिफिकेट होता है। इसके अलावा एनसीसी अगर आप किए हैं तो ले जाइएगा, क्योंकि सी अगर आपके पास होगा तो पंद्रह नंबर मिलेगा, बी होगा तो दस नंबर और ए होगा तो पाँच नंबर आपको मिलेगा। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, अगर आपके पास है तो ले जा सकते हैं। स्पोर्ट सर्टिफिकेट है तो आप ले जा सकते हैं, अन्यथा इसे जो है ज़रूरी नहीं है। इफ़ है आप सभी यहाँ पर देखेंगे। और एफिडेविट आप सभी को बता दें, एफिडेविट जो है सभी कैंडिडेट को लेकर जाना है, तो ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों ये सभी जो डॉक्यूमेंट आपको बताए हैं, ये सभी डॉक्यूमेंट जो है आप सभी जल्द से जल्द जो है बनवा लीजिए। इसके बाद यहाँ पे बात करते हैं मेडिकल टेस्ट की। तो मेडिकल टेस्ट में जो है आपका मेडिकली एंड मेंटली जो है फिट होना चाहिए, यानी कि आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। मेडिकल टेस्ट के ऊपर मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा कि क्या-क्या इसमें चेक किया जाता है और कैसे चेक किया जाता है। तो अगर आप सभी चाहते हैं तो कमेंट में बताइएगा। लेकिन सिंपली आपको बता दें कि कोई भी प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, क्योंकि आर्मी का जो मेडिकल है ये काफ़ी ज़्यादा हार्ड होता है, आपके बॉडी के प्रत्येक अंग को जो है चेका जाता है। तो अगर आपका कोई भी प्रॉब्लम है या कोई भी बीमारी है तो आप सभी जल्द से जल्द जो है ठीक करा लें। इसके बाद रिटन एग्जाम के बारे में बात करते हैं। तो रिटन एग्जाम में आप सभी को बता दें इसमें जो है आपके पचास प्रश्न रहेंगे और प्रत्येक प्रश्न आपका दो नंबर का रहता है, हंड्रेड मार्क्स के जो है आपके एग्जाम होंगे। तो जनरल नॉलेज से आपका पंद्रह प्रश्न और जो है प्रत्येक प्रश्न दो नंबर का, तो तीस नंबर का हुआ आपका जनरल नॉलेज से। इसके अलावा जनरल साइंस से पंद्रह प्रश्न तीस जो है मार्क्स इसके लिए रहेगा, मैथमेटिक्स से पंद्रह और इसके लिए भी तीस नंबर, और रीजनिंग से जो है आपका पाँच रहेंगे और इसके लिए दस नंबर। तो यहाँ पे देख लीजिए ये जो है आपका सिलेबस है और इसी के अकॉर्डिंग आपको तैयारी करना है। प्रत्येक प्रश्न जो है दो नंबर का आपका रहता है। और इसमें आप सभी को बता दें कि पचास टोटल प्रश्न और सौ जो है टोटल मार्क्स आपका होगा। और समय जो है आपको साठ मिनट यानी कि वन घंटा जो है, एक घंटा जो है आपको समय दिया जाएगा। और मिनिमम जो पासिंग इसमें मार्क्स है वह आपका पैंतीस रहने वाला है, यानी कि थर्टी फाइव, यानी कि सौ में से थर्टी फाइव जो है आपको मिनिमम लाना ही होगा। अगर इससे कम लाते हैं तो आप जो है फेल माने जाएंगे। तो थर्टी फाइव नंबर मिनिमम आपको लाना है। ऐसा नहीं है कि थर्टी फाइव अगर आपका आता है तो सिलेक्शन होगा, इससे ज़्यादा ही आपको लाना है। तो दोस्तों ये जो है इसका रिटन एग्जाम का सिलेबस है। और आप सभी को बता दें कि रिटन एग्जाम के बारे में जो है अभी कोई ऑफिशियली जानकारी नहीं मिला है, लेकिन पहले जो आपका आर्मी में रिटन एग्जाम होता था उसी का जो है मैं सिलेबस आपको बताए हैं। हो सकता है कि इस साल कुछ बदलाव हो तो बदलाव होता है तो आप सभी को बताएंगे, लेकिन अभी जो है यही तैयारी करना है, क्योंकि पूरी संभावना है कि पहले जो आपका एग्जाम का सिलेबस था या पैटर्न था वही सेम रहेगा। तो ये जो है रिटन एग्जाम का आपका पैटर्न रहने वाला है। तो दोस्तों ये था भर्ती का डिटेल्स, फिजिकल टेस्ट और इसमें रिटन एग्जाम के बारे में मैंने आप सभी को बता दिए हैं। और अगर आप सभी अपने ए आर ओ का वैकेंसी देखना चाहते हैं कि आपके ए आर ओ का वैकेंसी आया है या नहीं आया है, तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। सभी ए आर ओ का भर्ती का नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल जाएगा। तो एक बार आप सभी नोटिफिकेशन पढ़ लीजिएगा और उसकी कंप्लीट डिटेल्स भी चेक कर सकते हैं यहाँ से आकर। तो दोस्तों इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में है या ऑनलाइन सरकारी जॉब डॉट कॉम पर भी विजिट करके आप सभी चेक कर सकते हैं। तो इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, जाकर आप सभी इस पेज पर जितने भी डिटेल्स दिए गए हैं वे सभी पढ़ भी आप सकते हैं। तो कोई भी सवाल हो कमेंट सेक्शन में बताइए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।